दोस्तों, भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में स्मृती सिन्हा का अपना एक अलग ही अंदाज है। लाखो दिलों की धड़कन कही जाने वाले स्मृती सिन्हा ने अपने करियर की शुरुवात भोजपुरी के दिगज अभिनेता, दिनेश लाल यादो उर्फ निरहुबा के साथ फिल्म रंगिला बाबु से की, अलाकि इस फिल्म को उतनी सफलता नहीं मिली। किन्तो इस मृती सिन्हा के अभिने को दर्शकों ने काफी सराहा और आने वाले समय में, इस मृती ने कई हीट फिल्में देकर भोजपुरी की टॉप नाई काओं में अपना नाम जोड़ लिया। इस मृती ने अब तक भोजपुरी के तकरीबन सभी बड़ी सितारों के साथ अभिने कर चुकी हैं। प्रिये नाईका गरूप में भोच्पूरी इंडश्ट्री में स्थापित कर दिया तो आईए जानते हैं स्मृति सिन्हा के बारे में थोड़ा विस्तार से इस्मृति सिन्हा का जन्म 7 सितंबर 1988 को बिहार के भागलपूर में हुआ था अपनी प्रारंबिक शिक्षा भागलपूर से करने के उपरांत इस्मृति अपने आगे की पढ़ाई के लिए मुंबई आ गई यहां उन्होंने कुछ समय थियेटर में भी काम किया मुंबई में पढ़ाई के दोरान ही इस्मृति के मुलाकात पढ़ाव वत्स से हुए जिनके बारे में एक इंटर्वी के दोरान उन्होंने कहा कि पढ़ाव उनकी जिंदिगी के सबसे खास व्यक्ति है और वो आज जो कुछ भी है उसमें पढ़ाव का काफी अहम योगतान रहा है पढ़ाव वत्स की पार्खी नजरों ने इस्मृति के अंदर छेपी प्रधिवा को पहचाना और उन्हें भोजपुरी फिल्म रंगीला बाबू करने को राजिक किया इस फिल्म को करने के उप्रांत इस्मृति सिन्हा भोजपुरी इंडुश्री से पूरी तरह किया है जसमें एक वॉल्योड अभिनेता जौन अबरहम के साथ भी शामिल है आशा करते हैं इस मृति सिन्हा आने वाले सालों में भी भोजपुरी तर्शकों का ऐसे ही मनोरंचन करती रहेंगे दोस्तों कैसे लगी यह चानकारी आप हमेज जरूर बताएं और पने दोस्तो हैं खुश रहें धन्यवाद